सुप्रभात बच्चों, हम लोग पिछली कक्षा में कविता का अर्थ पढ़े थे। आगे हम कविता का शब्दार्थ देखते हैं। न्यारा, सबसे अलग, प्रतिफल, हर समय, पखारे, धोएँ, पावन, पवित्र, नवाएँ, झुकाएँ, संवारा, सजाया, रक्षा, हिफाजत, प्रकृति, कुदरत, सिंचन, सींचना, सफल, कामयाब, जग, संसार, सागर, समुद्र, निज, अपना, शीश, सिर। सही विकल्प चुने। इस कविता में प्राणों से प्यारा किसे बताया गया है? देश को, नदियों को, हिमालय को, देशवासियों को। तो क, देश को। भारत देश का रूप संवार कर कैसा बनाया गया है? प्राणों से प्यारा, जग से न्यारा, सुरक्षित, सबसे सुंदर। ख, जग से न्यारा। तीसरा नंबर, हिमालय किस दिशा में अवस्थित है? हिमालय उत्तर के उत्तर दिशा में स्थित है। ग नंबर। घ, इस कविता के अनुसार वर्षा कैसे होती है? इस कविता के अनुसार वर्षा जब बादलों से टकराते हैं, जब हिमालय बादलों से टकराते हैं, जब। किस नदी को कवि ने इस कविता में पावन बनाया है? क नंबर, गंगा। सागर किस दिशा में भारत माँ के चरण पखारता है? घ, दक्षिण। किस प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इस कविता में किसका गुणगान किया गया है? इस कविता में भारत देश का गुणगान किया गया है। हिमालय पर्वत भारत पर क्या उपकार करता है? हिमालय पर्वत भारत की रक्षा करके उसका उपकार करता है। दक्षिण में सागर किसके चरण पखारता है? दक्षिण में सागर भारत माँ के चरण पखारता है।
गंगा की धारा कैसी है? गंगा की धारा पावन है। हमारा जीवन सफल कैसे बन सकता है? हमारा जीवन मातृभूमि की सेवा करके सफल बन सकता है। सही उत्तर पर चिन्ह लगाओ। भारत के दक्षिण में कौन सा सागर है? हिंद महासागर। जब बादल टकराते हैं तब वर्षा होती है। देश हमारा कविता का सार अपने शब्दों में लिखो। जैसा हमारे देश कविता का मुख्य सार यह है कि इसमें देश की प्राकृतिक सौंदर्य का अद्भुत दृश्य है, जिसके उत्तर में हिमालय खड़ा है, जो हर समय देश की रक्षा करता है। इसके दक्षिण में हिंद महासागर, जो भारत माँ के चरण पखारते हैं। हमारे देश में पावन गंगा नदी बहती है, जो सबके कष्टों को दूर करती है। इस देश को अनेकों ऋषि मुनियों ने अपने हाथों से सजाया एवं संवारा है। ऐसा देश की सेवा करके अपना जीवन हमें सफल बनाना चाहिए। इसे बच्चों आप स्वयं लिखें। दिए गए संयुक्त वर्णों से बने दो नए नए शब्द लिखें। जैसे इसमें दिया हुआ है कष्ट, आप लोग लिखिएगा और लिख शब्द बनाइएगा नष्ट भ्रष्ट, न्यारा न्याय अन्य, प्यारा प्यास प्याज। दिए गए शब्दों के दो दो पर, पर्यायवाची शब्द लिखें। सागर का सिंधु समुद्र, जल पानी नीर, बादल का घटा मेघ, जग जग का संसार दुनिया। सभी प्रश्नों के उत्तर को आप लोग कॉपी में अच्छे से लिखिएगा, याद करिएगा। धन्यवाद।